पुस्तक का नाम मित्रता क्यों, कैसे और किसे से करें? लेखक पंड़त श्री रामशर्मा आचारिय आउडियो फूर मित्रता की आवशक्ता और उसका पोशन अपनी राहा पर एका की चलना कितना अखरता है? इस पर भी यदि मार्ग उबडखाबड लंबा भयावना हो तो राहगीर के लिए आगे बढ़ना और भी कठिन हो जाता है कदाचित ऐसे में राही को कुछ हमसफर साथी मिल जाए तो उसकी वह यात्रा कितनी सरल और सुखत बन जाए इसका सहजी अनुमा लगा जा सकता है जीवन यात्रा का लंबा पत जो अनेकों उतार चड़ाव, परिवर्तन, अनुकूल, प्रतिकूल, सुखत, दुखत परिस्तितियों से निर्मित होता है इस पर एका की चल सकना जन साधरन के लिए संभव नहीं होता मनुष्य अकेला तो सुख भी नहीं मना सकता सुख की अनुभूती का माध्यम उसे व्यक्त करने के लिए भी साथियों की आवशक्ता होती है जीवन पत पर चलने के लिए अभिन संगी साथी सहीयोगी की आवशक्ता मानव जीवन का एक अनिवारिय पहलू है पिवाह का आधार तथा संसार के अन्यनाते रिष्टों का मूल कारण भी यही है मानव जीवन विबिनक शेत्रों में बटा हुआ है इन सभी में पूनता सफलता प्राप्त करने के लिए उसे साथी सहीयोगी मित्रों की आवशक्ता पढ़ती है बिना मित्रों के सहीयोग के जीवन के अधिकांच कारिक्रम असफल ही रहते हैं सिक्षा, व्यापार, पेशा, कला, आधी की साधना जीवन के प्राय सभीक शेत्रों में मित्रों की आवशक्ता रहती है जीवन की कटु दुखत अनुभूत्यों से मन में तरह तरह के विचार भाव एवं ग्रंथियां अपना अस्तित्व कुप्त मन में कायम कर लेते हैं और ये सब जहर की तरह प्रतिकिरिया पैदा कर मनुष्य को मन ही मन गुलाते रहते हैं ऐसे इस्तिति में मनुष्य यदि दिल खोल कर अपनी व्यथा किसी को कह सके छिपे भावों को व्यक्त कर सके तो सहजी उसका मन हलका और स्वस्त हो जाए साथ ही अपने साथी से प्रिर्णा प्रोसाहन पाकर मनुष्य फिर से आशा के साथ जीवन पत पर प्रगतिशिल हो जाए एकाकी पन के कस्ट से बचने के लिए जीवन व्यापार में सहयोग देने के लिए सुक तुक में अभिन्न साथी के लिए मनुष्य को मित्रों, दोस्तों, साथियों की आवशक्ता होती है कोई भी व्यक्ति अपने आप में पूण नहीं होता अता अनेक व्यक्तियों से संपर्क बना कर मनुष्य पूण बनेने का प्रेटने करता है मनुष्य को जीवन में अभिन्न और योग के मित्र मिल जाना एक तैवी वर्दान है संसार की सबसे बड़ी संपत्ती है और जीवन की सफलता का महत्पून आधार है सचमुच बेलोग भागिशाली हैं जिनें अभिन्न मित्र मिल जाते हैं सद्गुण, सहानुभूती, आत्मियता, सज्जनता, उदारता, सदाचार आधी के आधार पर मित्रता के संबंध कायम होते हैं मित्र, संगी साथी, सही योगी, प्रयत्न करने पर भी मिल भी जाते हैं किन्तु, सबसे महत्वपूर्ण बात है मित्रता को स्थर और जीवित रखना, उसे विक्सित करना, संसार में सच्चे मित्रों की कमी नहीं। किन्तु, मित्रता को जीवित कैसे रखा जाए, उसे दिनों दिन मधूर और गहरा कैसे बनाय जाए। इस ज्ञान के अभाव में मिले वे मित्र भी दूर हो जाते हैं, अपने भी पराय बन जाते हैं, मित्रता त्याग, बलिदान और आत्मो सर्ग पर जीवित रहती है, जहां स्वार्थ लाब की कामना रहती है, वहां मित्रता टिक नहीं सकती, मनुष्य कितने ही सावधानी बढ़ते, किन्तु एक न एक दिन स्वार्थ का भाव प्रकट हुए बिना नहीं रहता, साधारन से व्योहार में भी स्वार्थ परता का दिस्टिकों स्पस्ट हो जाता है, आजकल बाजार में मिलावटी, सेल्समेनों की सी हमदर्दी, व्यभिचारी के सेवा त्याग के स्वांग की तरह ही मित्रता का भी रूप बन गया है, उप्योगी व्यक्ति कुछ लाब पहुँचाने वाले लोगों से ही मित्रता के जूटे सम्मंद जोड़े जाते हैं, स्वार्थ की कठोर दहली से टक्रा कर कुछ ही दिन में नस्ट भ्रस्ट हो जाती है, ऐसे मित्रें बाजार में मिल जाने पर तत्रा कर निगाह बचा कर टल कर निकल जाते हैं, दुनिया के बाजार में फैले हुई नकली माल की तरह ही आजकल ऐसी नकली मित्रता का ही चारों और बोल बाला है, यदि कहीं सच्ची मित्रता है, तो उसकी संख्या उसी तरह है, जैसे कंटकों के पहार में दो-तिन हीरों के टुकड़े, परस पर निस्वार्त हो और उसके साथ ही दूसरों की समस्याओं को समस्ते हुए, बिना मांगे कहे स्वेच्चा से एक दूसरे का उदार्ता पूर्वक सहियोग करना ही सच्ची मित्रता का आधार है, कटनाई के समय ही मित्रता की परिक्षा होती है, मित्रता परस पर एक आत्मिक समझोता है, जिसमें एक की विथा, दूसरे की विथा, एक का दुख, दूसरे का दुख होता है, मैत्री सूत्रों से जहां तक हो किसी तरह की मांग पेश न की जाए, स्पस्ट तोर पर तो मांगना सर्वता वर्जित है, मित्रता के पीछे किसी तरह की आशा महत्तो कांग्षा नहीं रखनी चाहिए क्योंकि संभव है कि वे पून नहों और फिर मनुश्य को निराशा का सामना करना पड़े वैसे आशा अकांग्षा में सदेव स्वार्थ भाव नहीं दोता है एक की पूर्थी हो जावे तो दूसरी उटखड़ी होती है मित्रता आंतरिक प्रसन्नता की वृध्धी स्वान तह सुखाय मनो भूमी के लिए एक सामाजिक संयोग है वहाय लाव, स्वार्थ, आशा, अकांग्षाओं के लिए उसमें कोई गुंजाश नहीं वस्तुता, मानसिक और नैतिक शेत्र में समानता सामन जस्य एक रस्ता का नाम ही मित्रता है जिसमें जितनी प्रगार स्थिती और अनन्यता पैदा होगी उतना ही मित्रता का स्वरू भी निखरता जाएगा वहाई जीवन में ही नहीं अपितु, मानसिक संयोग चितना अधिक होगा, मित्रता भी उतने ही सुख कर होगी। बुरे स्वार्थों को रख कर की जाने वाली संद्य बद्ध मित्रता एक बुरा व्यापार सिद्ध होती है। पृत्वी राज चोहान से बदला लेने को जैचन ने मुमत कौरी से मित्रता की। किन्तु, वहाँ भी अंत में पकड़ कर माट डाला गया। किसे भी पापकर्म, दुशकर्म, अनिती के लिए होने वाली मैत्री मित्रता नहीं। टकैत, चोर, गुंडे, शराबी, जुआरियों की मित्रता प्राया नस्ट भ्रस्ट होती देखी जाती है। इस तरह के मित्र परस पर एक दुसरे की जान ले बैठने पर भी उतारों हो जाते हैं। तुटियां सभी में होती हैं, सभी कुछ न कुछ भूल भी गर बैठते हैं। ऐसी स्तिति में अपने ही भूल गलती मान कर उदारता शमा का परिचे देकर मित्र के लिए माग दर्शन देना चाहिए। शिकायत करना, रूठना, मनाना, आक्षेप करना मित्रता के लिए खातक विश है। कभी कभी गलत फैमी से कदाचित, कुछ विरोध, द्वेश की भावना पैता हो भी जाए तो उससे विचलित नहीं होना चाहिए। ना अपने को सही सिद्ध करने के लिए अन्य उपाही करने चाहिए। बरन निश्चलता के साथ अपने स्थान पर इस्तर रहकर अपना भाव दिस्ट्री कोड ठीक पनाय रखा जाए। सोयम प्रभावित नहों, हिर्दय से दूसरे पक्ष के प्रती, हमदर्दी, सद्भावना, क्षमा, उदारता का व्योहार किया जाए। इससे कलत फैमी में जल्दी ही दूर होगी, भूलों को सुधरने, उन पर विचार करने को समय मिलेगा। और मित्रता अपने वास्तविक रूप में फिर निकरेगी। मित्रता के लिए एक महत्तुपून गुण है हिर्दय की विशालता, उदारता और महत्ता। उसके कारण विपत्ती और गरीबी में भी मनुष्य को मित्रों की कमी नहीं रहती। हिर्दय की इस विक्सित अवस्था से जंगल में भी मित्र मिल जाते हैं। पसुपक्षी भी मित्र बन जाते हैं। राम बन में गए तो भील, बंदर, भालू, गिद्ध, आदित पसुपक्षी भी उनके अभिन्न मित्र बन गए। इसका मुख्य कारण उनके हिर्दय की माह जिससे वे सभी को आत्नोवत मान कर निर्स्वार्त भाव से प्रेम करते थे। उदारता पूर्वक एक दूसरे की सराहना प्रोसाहन मित्रता को सजीव और दण बनाता है। साथ ही इससे गिरे हुए उड़ते हैं और सफलता प्राप्त करते हैं। व्यंग विश्भरे वान की तरह है जो मनुश्य के हिर्दय के बीच की ठोस मित्रता को काट देता है। इनसे सदा दूर रहा जाए। सुकोमल व्योहार, उदारता, आदरभाव, मित्रता को चरस्थाई बनाने के लिए आवशक है।